नमस्कार मित्रों, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के कम्युनिटी रेडियो Hello Haldwani में आपका बहुत स्वागत है। हेल्दी हल्द्वानी लेकर दोस्तों हम हाजिर हैं और आज हम मौजूद हैं उजाला सिग्नस सैंट्रल हास्पिटल Haldwani में और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शलभ अरोड़ा जो कि मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, एम्स दिल्ली से पढ़े हैं, प्रशिक्षित हैं। बहुत सारी बातें आज हम मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट को समझने की कोशिश करेंगे कि ये पूरा फील्ड क्या है, किस तरह का है। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद मुझे ये मौका देने के लिए कि हम आपसे जुड़ पाएँ और आज हमारे शहर के जितने भी लोग हैं उनको कैंसर के प्रति जागरूक कर पाएँ और उनको बता पाएँ इसका इलाज के बारे में।
अमूमन हम देखते हैं कि कैंसर का रोगी जो है वहाँ पर यहाँ पर बहुत कम सुविधाएँ मिल पाती हैं, या तो उनको दिल्ली जाना पड़ता है या लखनऊ जाना पड़ता है या बरेली जाना पड़ता है। तो अच्छी बात है कि यहाँ पर भी कुछ सुविधाएँ होंगी तो एक ऑप्शन लोगों को और ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि लोग एक होम सिकनेस भी होती है अपने शहर में और बेहतर तरीके से इलाज कराना चाहते हैं। तो सर सबसे पहले तो ये बताइए कि कैंसर जो मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट का जो फील्ड है ये क्या-क्या है और किस-किस तरह के कैंसर के इलाज होते हैं?
तो देखिए, कैंसर का इलाज जो है इसमें मेन तीन पद्धतियों से किया जाता है, जिसमें एक होता है सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट, जिसमें सर्जरी करके ऑपरेशन करके कैंसर को निकाला जा सकता है, या दूसरी पद्धति होती है रेडिएशन, जिसमें कि हाई पावर एक्सरे से एक तरह से कैंसर को बर्न कर दिया जाता है। और तीसरा जो पद्धति है वो है मेडिकल ऑन्कोलॉजी। इसमें दवाओं के द्वारा ही बिना किसी चीरे के, बिना किसी बर्निंग टाइप के ट्रीटमेंट के हम कैंसर को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं।
हाँ। जी।
पहले जो मेडिकल ऑन्कोलॉजी का काम होता था वो ज़्यादातर कीमोथेरेपी और टारगेटेड थेरेपीज़ ये हम फैले हुए कैंसर में देते थे स्टेज फोर में, जहाँ पर कि सर्जरी और रेडिएशन जो है अक्सर विफल हो जाते थे।
हाँ।
लेकिन अब कुछ पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा इवन अर्ली केसेस में भी अब हम ऑन्कोलॉजी, मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट का जो है वो एक रोल आ रहा है, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा सक्सेस रेट हमको मिल रही है कैंसर को जड़ से निकालने में, इवन जो पहली और दूसरी स्टेज के कैंसर होते हैं।
जी। जी। अच्छा, अच्छा।
तो पहले मेडिकल ऑन्कोलॉजी का हिस्सा जो अगर हम बोलेंगे जो का जड़ है वो थी कीमोथेरेपी, जिसमें कि दवाइयाँ दी जाती थी कैंसर को किल करने के लिए।
जी। हम्म।
लेकिन अब काफ़ी विकास इस क्षेत्र में हो गया है, तो अब मेडिकल ऑन्कोलॉजी सिर्फ कीमोथेरेपी तक ही सीमित नहीं है, इसका दायरा बहुत बढ़ चुका है। इनफैक्ट अगर हम बात करें तो हम कीमोथेरेपी से अब दूर हटते जा रहे हैं एक एक करके, क्योंकि कीमोथेरेपी में साइड इफ़ेक्ट काफ़ी रहते थे।
साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। जी।
हालांकि वो भी अगर अच्छे तरीके से दी जाए एक ट्रेंड मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट की निगरानी में तो साइड इफ़ेक्ट्स मैनेज किए जा सकते हैं, पर फिर भी हम अब कोशिश कर रहे हैं कि हम वो साइड इफ़ेक्ट्स बिल्कुल ना के बराबर करें। और अब नई नई टेक्नोलॉजीज़ आ चुकी हैं हमारे पास, टारगेटेड थेरेपीज़ हैं, इम्यूनोथेरेपी हैं, जिसमें कि अब हम कैंसर को एक डीएनए लेवल पर समझ चुके हैं।
विज्ञान ने जो प्रगति की है उसका इस्तेमाल हम कर रहे हैं मरीज़ों को उसका लाभ देने में। जैसे कि अब टारगेटेड थेरेपीज आ गई हैं, उसमें किसी भी कैंसर का हम डीएनए लेवल पे जाके देखते हैं कि कहाँ पर इसका एक्चुअल जो है चोट पहुँची है, और उसके लिए टारगेटेड थेरेपीज अब आ गई हैं जो हम टैबलेट रूप में ही ज़्यादातर अब पेशेंट्स को जी।
हम्म। हम्म। अच्छा, टैबलेट की फॉर्म में। जी जी।
तो टारगेटेड थेरेपीज अब काफ़ी, ये तो नहीं कहूँगा कि सब कैंसर के लिए अवेलेबल हैं, लेकिन काफ़ी हद तक अब कैंसर्स के लिए अब टारगेटेड थेरेपीज पे हम शिफ्ट कर गए हैं।
हम्म। जी जी। तो सर यहाँ पे अगर कोई पेशेंट आता तो क्या उसको ये फ़ायदा मिलेगा यहाँ पर टारगेटेड थेरेपी का?
जी जी बिल्कुल। तो अभी हमने उजाला सिग्नस सेंट्रल हॉस्पिटल में यहाँ हल्द्वानी में करीब एक साल हुआ है हमें स्टार्ट किए हुए, और हम कीमोथेरेपी, टारगेटेड और इम्यूनोथेरेपी तीनों ही तरह से हम इलाज कर रहे हैं और काफ़ी पेशेंट्स इससे लाभान्वित भी हुए हैं। पर जो एक अभी भी दिक्कत आ रही है वो ये है कि हमारे पास इस सेंटर में सिर्फ रेडिएशन फैसिलिटी अभी अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से अक्सर कुछ पेशेंट्स को बाहर जाना पड़ता है।
हम्म। जी।
बट वो छोड़ करके बाकी अब कैंसर का संपूर्ण इलाज हमारे सेंटर में अवेलेबल है।
तो सर कितना पेशेंट बढ़ा है पिछले, अगर एक साल की बात करें, कहाँ कहाँ से पेशेंट यहाँ पर आ रहे हैं?
देखिए, अभी जो हम बेसिक सुविधाएँ जो हम प्रदान कर रहे हैं वो अभी तक कुमाऊं के क्षेत्र को दे रहे थे।
हम्म।
पिथौरागढ़, बागेश्वर, अल्मोड़ा से काफ़ी पेशेंट्स जो हैं जिनको अभी तक आगे जाना पड़ता था दिल्ली या लखनऊ की तरफ, वो पेशेंट्स को अब ये सुविधा हम यहीं पर उपलब्ध करा रहे हैं।
जी। जी।
लेकिन अभी पिछले चार छः महीने में मैं देख रहा हूँ, जैसे शायद आपस में पेशेंट्स बात करते होंगे, तो इनफैक्ट बरेली, सितारगंज और खटीमा उस तरफ से भी पेशेंट अब हल्द्वानी की तरफ आ रहे हैं बेहतर इलाज के लिए।
हम्म। आ रहे हैं। जी। सर किस स्टेज के पेशेंट आप तक पहुंच रहे हैं और कौन सा कौन सा कैंसर ज़्यादा देखने को मिल रहा है?
हमारे इस क्षेत्र में मेरे पास लगभग सभी स्टेज में पेशेंट्स आ रहे हैं, बिल्कुल फर्स्ट से लेकर एंड स्टेज के भी पेशेंट हैं।
अच्छा, फर्स्ट वाले भी आ रहे हैं सर?
जी जी।
जी।
और हम क्योंकि अब फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पर, तो हम बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक सबका कैंसर का ट्रीटमेंट यहाँ पर कर रहे हैं।
जी।
तो अगर मैं बता पाऊँ, मेरे पास सबसे छोटा जो बच्चा है कैंसर का, तो एक छः महीने का बच्चा मेरे पास आया था, जो स्टेज फोर कैंसर लेकर के आया था।
ओह। ओह।
तो सबसे छोटा वहाँ था, और बाकी कुछ और बच्चे भी हैं, तीन साल का है एक, पाँच छः साल के दो तीन बच्चे हैं। और बुजुर्ग की तरफ चलें तो मेरे पास जो सबसे बुजुर्ग महिला एक थी, उनकी उम्र लगभग चौरानवे साल थी।
ओह।
तो हम हर श्रेणी के मरीज़ों के लिए जो ट्रीटमेंट, तो जो महिला की हम बात कर रहे हैं चौरानवे साल वाली, उनको ब्लड कैंसर था और पर वो मेरे पास आई थी, वो लगभग एक साल हो गया है और अभी बहुत अच्छी चल रही हैं।
सर क्या कैंसर था उन्हें? सर्वाइकल?
उनके लिए भी हमने टारगेटेड थेरेपी का ही चयन किया। वो घर में रहकर आराम से टैबलेट खा रही हैं और हर तीन महीने में आके मुझे एक बार मिल दिखा जाती हैं।
अच्छा। जी। जी। सर उसके अलावा बच्चों में काफ़ी ज़्यादा क्या देखने को मिल रहा है कैंसर आजकल, और जो न्यूबॉर्न बेबी का बता रहे हैं उसको कैसे, क्या जेनेटिकली उसको मिला कैंसर?
जी तो देखिए बच्चों में होने वाले कैंसर अधिकतर जेनेटिक ही होते हैं, बट कुछ कैंसर्स हैं जो होते ही बच्चों में हैं, जैसे एक प्रकार का अक्यूट लिम्फॉइड ल्यूकीमिया कैंसर होता है, और ये जो छः महीने का बच्चा मैं बता रहा हूँ जिसका जिक्र किया है वो उसको न्यूरोब्लास्टोमा है।
हम्म।
तो ये कैंसर्स हैं जो अक्सर छोटे बच्चों में ही पाए जाते हैं और इस पर भी अभी रिसर्च चल रही है कि शायद ये कैंसर, क्योंकि कैंसर होता तो एक जेनेटिक खराबी की वजह से ही है, तो ये माँ के गर्भ से ही बच्चों के अंदर ये कैंसर उत्पन्न हो जाते हैं, पर वो हमारे मेडिकल साइंस में हमारे पास तब आते हैं जब वो छः महीना या एक साल का हो चुका होता है।
जी। हम्म। जी। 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 सर कैंसर के मामले में सबसे बड़ा कमजोरी ये दिखती है कि बहुत देर में डायग्नोज कर पाते हैं, तो क्या इसके लिए कोई तैयारी है?
जी देखिए, कैंसर अभी भी इस क्षेत्र में जो एक अंतर मैं बोलूँगा, दिल्ली से जब मैं यहाँ पर आया हूँ तो ये अंतर मुझे दिख रहा है कि वहाँ पर काफ़ी पेशेंट्स हमारे पास अर्ली स्टेज में आ जाते थे, क्योंकि वो अपनी बीमारी को लेकर जागरूक थे और समय से जांच कराते थे।
हम्म। जी।
पर यहाँ पर ज़्यादातर पेशेंट मेरे पास थर्ड या फोर्थ स्टेज में पहुँच पाते हैं। तो एक तो देखिए, हमें कुछ भी अगर लक्षण हम देखते हैं उसको लंबे समय तक नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए।
हम्म।
सबसे सिर्फ हमें कॉमन कैंसर्स की बात करूंगा तो यहाँ पुरुषों में जैसे मैं देख रहा हूँ मुंह का कैंसर बहुत कॉमन है।
हम्म।
सबसे ज़्यादा पेशेंट मेरे पास मुंह के कैंसर के हैं पुरुषों में, और दूसरे नंबर पे लंग कैंसर है।
अच्छा।
तो ये दोनों कैंसर ऐसे हैं जो धूम्रपान से, तंबाकू के सेवन से होते हैं, तो उससे जितना हो सके हमें बचना चाहिए।
बचना जी सर प्रोस्टेट कैंसर के क्या काम है?
और जी, प्रोस्टेट कैंसर के भी पेशेंट्स हैं, लेकिन मैंने सिर्फ, क्योंकि ऐसे बहुत लंबी लिस्ट है तो सिर्फ जो कॉमन है उनके बारे में चर्चा करी।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो प्रोस्टेट कैंसर के भी काफ़ी पेशेंट्स मेरे पास अब यहाँ पर हैं जो ट्रीटमेंट करवा रहे हैं।
जी।
और जैसे मुंह में कुछ छाले हैं जो लंबे समय से ठीक नहीं हो रहे हैं, या अगर आपको खांसी है जो लंबे समय से बनी हुई है, तो हमें उसकी समय से जांच करानी चाहिए।
हम्म।
ज़रूरी नहीं कि वो कैंसर ही हो, लेकिन जांच होनी चाहिए।
जी।
और महिलाओं में यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा मुझे देखने को मिल रहा है वो ब्रेस्ट कैंसर है। और खैर ये देश भर में भी, हमारे देश में अभी नंबर वन पे जो है वो ब्रेस्ट कैंसर ही है।
ब्रेस्ट कैंसर ही है। जी।
और उसमें भी काफ़ी दुख होता है कि कई बार महिलाएं जो हैं उनको स्तन में गांठ महसूस हो जाती है, लेकिन वो लंबे समय तक उसको शायद शर्म की वजह से या परिवार वाले परेशान हो जाएंगे ये सोच करके बताती नहीं हैं।
जी जी।
तो ये मैं एक संदेश ज़रूर देना चाहूँगा जो भी लोग सुन रहे हैं कि आपको कुछ भी ऐसे लक्षण महसूस हों तो उनका समय से जांच ज़रूर करवाइए।
जी। जी, तो बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत सारी जानकारी साझा की, अपना कीमती वक्त हमारे लिसनर्स के साथ बांटा और आगे भी हम लोग अलग अलग कैंसर्स पे अगर हो सके तो एपिसोड्स वाइज हम बात कर सकते हैं।
जी।
तो आपका बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
जी, तो दोस्तों आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए। अगर ये कार्यक्रम आपको पसंद आया हो तो अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा और बाकी हेल्दी हल्द्वानी कार्यक्रम लेकर हम लोग फिर हाजिर होंगे। तब तक अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।